आपके पास जितनी ज्यादा एनरजी होगी उतना आप ज्यादा कर पाएंगे इनफ एनरजी और राइट मैंड से डिये दो चीज अगर आपके पास है तो 12 गंटे के काम को 8 गंटे के अंदर शेडिल करना पूरी तरह से आपके लिए पोसिबल हो जाता है इसका मतलब है कि आपके पास भलही कम टाइम लेफ हो लेकिन आपके पास रही ज्यादा एनरजी आपके काम को जल से जल पूरा करने में मदद रूप साबित होगी हर एक दिन आपके पास 24 गंटे होते हैं ना उससे ज्यादा होते हैं और ना ही कम इसका मतलब है कि आपको हर टाइम ज्यादा काम करने की ज़रूरत होगी और वो भी कम स्ट्रेस के साथ इसके लिए कुछ ऐसे तरीके है जिने आप उपयोग में ला सकते हो जैसे कि हर रोज रात को पूरी नीद लेने पर फोकस करे अपनी एनरजी को बढ़ाने के लिए पूरे दिन नियमित रूप से बीच बीच में ब्रेक लेना कभी न बुले पोमोडोरो टेक्निक का उपयोग करे इसमें एक टाइम पर 25 मीट तक काम करना और अपना पूरा दियन सिर कुछी कम में लगाना और फिर 5 मीट के लिए चोटा सा ब्रेक लेना जैसे की उठना, चारो और गूमना, कुछ पानी पीना, रिफ्रेश होना वगेरा पूरे शेडियूल में इसी तरह की लुप को दोर आते रहे अगर आप कोफी और आलकॉल का सेवन करते हो तो उसे कम से कम करे या हो सके तो ना ही करे, खास कर तब जब आप दिन के रूटीन में है खाना जितनी भूख लगी हो उतना ही खाये, लेकिन ज्यादा फेट वाली या मिलावटी चीजों को अवेड करे अपनी ओवरवल एल्थ पर ध्यान दे और ज्यादा एल्दी वर्जन मेंटेन रखे री एडरेशन के लिए और फोकस बढ़ाने के लिए पानी पीने की मातरा में इनफ बढ़ोतरी करे हर रोज एक्सरसाइज करना ना भूले, डेली कम से कम 20 मिट तो एक्सरसाइज को देना ही देना है अगर आप इटनी टिप्स का रेग्यूर डंग से उप्योग करना सीख जाते हैं तो आपका सिग्रेट एनरजी लेवल आसनी से बूस्ट होगा जो आपके और बड़े या टफ काम को जल से जल पूरा करने में आपके लिए कारगर साबित होगा To be energetic, act energetically